हेलो दोस्तों, welcome to my channel latest learn pharmacy. आज के इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं isolation, identification and the analysis of the glycoside. तो ग्लाइकोसाइड के बारे में हम ऑलरेडी सेकेंड यूनिट में भी पढ़ चुके हैं, सेकेंड यूनिट में हमने दो बार पढ़ा है, उसके बाद में फोर्थ यूनिट में भी इसके बारे में डिटेल में डिस्कस किया था। अब इसके बारे में बात आती है कि इसका Isolation कैसे किया जाता है स्पेसिफिक ड्रग के, स्पेसिफिक केमिकल कंस्टिट्यूएंट के। अगर उनको हमने Extraction कर लिया है, Isolation कर लिया है, तो उसको डिटेक्शन कैसे करेंगे कि हाँ वही ड्रग है। उसके बाद उसकी Analysis करेंगे कि उसकी concentration कितनी है। तो सबसे पहले जो हमारी ग्लाइकोसाइड के अंदर दो ड्रग है जो हमारी सिलेबस में दी गई है। पहले जो ड्रग हमारी क्या है, Glycyrrhetinic acid है, जो क्या है एक लिक्वाराइस एक्सट्रैक्टिव है। लिक्वाराइस का क्या मतलब होता है, मुलेठी। जो मुलेठी आप पान में डाल के खाते हैं वही उसी को मुलेठी की बात कर रहा हूँ, लिक्वाराइस। उसमें जो मेन एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट पाया जाता है वो ग्लिसरीन पाया जाता है, और ग्लिसरीन को हाइड्रोलिसिस करके फिर हम क्या बनाते हैं, Glycyrrhetinic acid बनाते हैं। तो आइए इसके बारे में बात करते हैं कि जो ग्लाइकोसाइड के अंदर जो हमारी ये ड्रग दी गई है उसका Isolation, Identification and Analysis कैसे करते हैं, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले इसके बायोलॉजिकल सोर्स के बारे में बात करें तो लिक्वाराइस का मैंने आपको ऑलरेडी वहाँ पे बताया था कि ग्लिसराइजा ग्लोबोरा से मिलता है, और जो इसकी फैमिली होती है वो लिगुमिनेशिया होती है, ठीक है। तो अब ये मिलता कहाँ से है, ये बायोलॉजिकल सोर्स इसका होता है। आपने मतलब मुलेठी देखी है, मुलेठी किससे एक लकड़ी की टाइप में होता है, जैसे एक गांठ के टाइप में होता है, ठीक है। वो अंदर से पीली होती है और बाहर से भूरी कलर की होती है। तो वही यहाँ पे बताया गया कि दिस ये जो एसिड है, मतलब Glycyrrhetinic acid जो है वो कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है, dried parts of the peeled. Peeled का मतलब क्या होता है कि जब किसी लकड़ी में उसकी छाल लगी रहती है तो उसको बोला जाता है अनपील्ड, और जब उसकी छाल को उतार दिया जाता है तो उसको बोला जाता है पील्ड, ठीक है। तो peeled as well unpeeled root, उसके रूट एंड स्टोरेज से प्राप्त करता है किसके, ग्लिसराइजा ग्लोबोरा। और जो वान टिपिका है ये साइंटिस्ट का नाम है, इसलिए इसके आगे लगा दिया जाता है। तो इसकी फैमिली क्या है, लेग्यूमिनेशिया है। अब इसका जो स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप से है। तो यह ग्लिसरीन से अगर हाइड्रोलिसिस करते हैं तो आपको क्या मिलते हैं, Glycyrrhetinic acid, और बाद में आपको क्या मिलता है, दो ग्लूकोरोनिक एसिड मिलता है। इसके स्ट्रक्चर इस तरह से, फिलहाल इसमें स्ट्रक्चर नहीं पूछता है आपको, केवल Isolation, Identification, Analysis पूछता है। तो ये डायरेक्ट हम आते हैं Isolation में कैसे इसको आइसोलेट करेंगे। इसका सिंपल सा प्रोसीजर यही है कि आपको क्या ग्लिसरीन बनाना है। ग्लिसरीन हमने सेकंड यूनिट में भी पढ़ा था कि कैसे बनाया जाता है, यहाँ पर भी हम देखते हैं कि कैसे आइसोलेट किया जाता है। तो सबसे पहले आप क्रूड ड्रग ले लेंगे। क्रूड ड्रग लेने का मतलब आप एक जनरल लैंग्वेज में ऐसे समझते चलिए। आपने क्या किया, मुलेठी ले लिया, लिक्वाराइस ले लिया। लिक्वाराइस को आपने क्या किया, पाउडर फॉर्म में कर लिया, ठीक है। पाउडर फॉर्म करने के बाद उसमें क्या बना लिया आपने, क्लोरोफॉर्म सॉल्वेंट लेकर के उसको क्या कर दिया, वहां पे आपने मिला दिया। अब क्लोरोफॉर्म जब उसको मैसरेट कर देंगे, मैसरेट करने का मतलब क्या है कि क्लोरोफॉर्म में उस क्रूड ड्रग के पाउडर को हम रख देंगे नियर अबाउट दो से तीन घंटे के लिए। अब जो उसमें मेन एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट होगा, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, उसके अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा। और फिर हम क्या करेंगे, क्लोरोफॉर्म को धीरे धीरे उड़ाना। अब क्लोरोफॉर्म को उड़ाएंगे कैसे, डायरेक्टली हम क्या करेंगे, उसको इवापोरेटेड इवापोरेशन कर देंगे। इवापोरेशन करने के बाद क्या होगा, वहां से जो क्लोरोफॉर्म होगा वो आपको उड़ जाएगा और जो आपकी क्रूड ड्रग होगी, ठीक है, उसका क्या नाम होगा, ग्लिसरीजिन होगा, ठीक है। वहां पर आपको क्या प्राप्त होगी, ग्लिसरीजिन प्राप्त होगी। अब जब आपको ग्लिसरीजिन प्राप्त होगी तो आप सीधा क्या करेंगे, उसकी हाइड्रोलिसिस कर देंगे। क्यों, क्योंकि अभी हमने जस्ट देखा कि ग्लिसरीजिन की आप हाइड्रोलिसिस कर दीजिए तो आपको क्या मिल जाएगा, Glycyrrhetinic acid मिल जाएगा। अब इसी को सिस्टमेटिक ढंग से देखें तो किस इस प्रकार से कि आप क्रूड ड्रग लेंगे, उसको क्लोरोफॉर्म की सहायता से क्या करेंगे, उसको स्ट्राइट बना देंगे। अब स्ट्राइट करने के बाद क्लोरोफॉर्म को क्या करेंगे आप डिस्कार्ड, वही मैंने आपको बताया कि वो ऑपरेट करके आप क्या कर देंगे, उसको उड़ा देंगे। अब क्या करेंगे कि आप उस Extraction में जो आपको इवापोरेट करने के बाद जो आपको सॉलिड या सेमी सॉलिड फॉर्म में या क्रिस्टल फॉर्म में मिला, उसको क्या करेंगे आप H two S O four की सहायता से ट्रीट करेंगे। अब जब आप H two S O four की सहायता से ट्रीट करेंगे तो आप क्या बनेंगे, ग्लिसरीजिन बन जाएगा। अब इसी ग्लिसरीन को आप ग्लिसरीजिन को आप क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस कर देंगे तो क्या बन जाएगा, Glycyrrhetinic acid बन जाएगा, ठीक है। अब जो ये Glycyrrhetinic acid है इसको आप क्या करेंगे, ट्रीट करेंगे किससे, क्लोरोफॉर्म से अगेन ट्रीट करेंगे। अब जब क्लोरोफॉर्म से ये ट्रीट करेंगे तो इसमें जो भी आपके फॉरेन मटेरियल होगा वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, इसका मतलब क्या है, क्लोरोफॉर्म अपने अंदर कंटेन कर लेगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, क्लोरोफॉर्म को एवापोरेट कर देंगे, जिसके सहायता से जो हमारे फॉरेन मटेरियल या इम्प्योरिटीज वगैरह रहेंगे वो उसके साथ क्लोरोफॉर्म के साथ इवापोरेट हो जाएंगे और आपको क्या मिल जाएगा, एक ड्राइड मटेरियल मिल जाएगा और वो ड्राइड मटेरियल आपका हंड्रेड परसेंट प्योर रहेगा, जिसको हम क्या बोलेंगे, Glycyrrhetinic acid. तो एक बार आप फिर से रिवाइज कर लीजिए कि आप क्या लेंगे, लिक्वाराइस लेंगे, उसको पाउडर फॉर्म में बदलेंगे, मतलब क्या करेंगे, ग्राइंड कर देंगे, उसको पाउडर में बदल लेंगे। उसके बाद उसमें क्लोरोफॉर्म ऐड करेंगे, दो से तीन घंटे के लिए रख देंगे। दो से तीन घंटे रखने के बाद क्या करेंगे, उसमें इसको इवापोरेशन करा के क्लोरोफॉर्म को उड़ा देंगे। अब जो आपको क्रिस्टल मिलेगा या सॉलिड फॉर्म मिलेगा उसमें आप क्या करेंगे, H two S O four add करेंगे। H two S O four add करने के बाद क्या करेंगे, उसको हाइड्रोलिसिस कर देंगे। हाइड्रोलिसिस करने के बाद आपको क्या मिल जाएगा, Glycyrrhetinic acid. अब इसको क्या करना है, आपको प्योर फॉर्म में करना है, तो फिर से आपके Glycyrrhetinic acid जो आपको प्राप्त हुआ उसको क्लोरोफॉर्म के सहायता से ट्रीट करेंगे। ट्रीट करने के बाद क्या करेंगे, क्लोरोफॉर्म को इवापोरेट कर देंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि जो क्लोरोफॉर्म होगा वो हमारे इम्प्योरिटीज वगैरह को कंटेन करके उड़ा ले जाएगा और आपको क्या मिल जाएगा, एकदम प्योर फॉर्म में Glycyrrhetinic acid मिल जाएगा। अब इसके दूसरे मेथड की बात करें तो कैसे मिलेगा, तो लिक्वाराइस का पाउडर ले लीजिए, जैसा कि मैंने आपको बताया ग्रीन, उसको वाटर में ऐड कर लीजिए, उस सोल्यूशन को बॉईल कीजिए और इतना बॉईल कीजिए कि वो सेमी सॉलिड फॉर्म में चेंज हो जाए। अब जब वो सेमी सॉलिड फॉर्म में चेंज हो जाएगा तो क्या बन जाएगा, ग्लिसरीजिन बन जाएगा। अब ग्लिसरीजिन करने के बाद क्या है कि उसको आप हॉट एयर ओवन में रख देंगे।
जैसे आप हॉट एयर ओवन में रखेंगे तो 250-300 डिग्री सेंटीग्रेड पे क्या होगा कि वो एकदम ड्राइड हो जाएगा। लेकिन आपको इसमें एक चीज़ का बात ये भी ध्यान रखना है कि जो आपका पाउडर मटेरियल होगा वो जलने ना पाए हॉट एयर ओवन के अंदर। उसके बाद क्या करेंगे, आप ड्राई प्रोडक्ट ले लेंगे। ड्राई प्रोडक्ट में आप क्या कर देंगे, वाटर एच डाल देंगे और वाटर एच का जो रेशियो वन बाई टेन का रेशियो होगा, इसका मतलब क्या है कि एक एम एल एच और टेन एम एल वाटर उसमें ऐड करेंगे। अब जैसे उसमें आप एच वाटर का मिक्सचर ऐड करेंगे वो क्या हो जाएगा, Glycyrrhetinic acid का पीपीटी बन जाएगा। आप डायरेक्ट उसको फिल्टर कर लेंगे। फिल्टर करने के बाद रिक्रिस्टलाइज कर लेंगे, किसकी सहायता से, क्लोरोफॉर्म की सहायता से। आपको क्या मिल जाएगा, Glycyrrhetinic acid प्योर फॉर्म में मिल जाएगा। अब इसकी Identification के बारे में बात करें कि हाँ, अगर आपने लिक्वाराइस को एक्सट्रैक्ट किया, Glycyrrhetinic acid को एक्सट्रैक्ट किया, तो आप कैसे पता करेंगे कि वो एकदम प्योर फॉर्म में है या हमको वही मिला है या कुछ दूसरा तो नहीं मिल गया, कैसे हम पता करेंगे। तो सीधा क्या करेंगे, आप पाउडर ड्रिंक लेंगे। इसका मतलब क्या है कि आप जो Glycyrrhetinic acid यहाँ पे ऑब्टेन किए, अभी आपको नहीं पता कि ये Glycyrrhetinic acid है, आपने जो आपने ऑब्टेन किया, ठीक है, फिल्टर के माध्यम से फिल्ट्रेट जो आपने मिला, उस फिल्ट्रेट को आप क्या करेंगे, eighty percent H two S O four, figure eighty percent H two S O four तो उतना आसानी से मिलता नहीं है, इसलिए हम इसको लिखते हैं concentrate H two S O four के साथ ट्रीट करेंगे। और जैसे हम इसको H two S O four इसमें मिलाएंगे, जो इसका कलर होगा ये ऑरेंज येलो कलर का आपको दिखाई देने लगेगा। उसके बाद अगर हम दूसरे टेस्ट के बारे में बात करें तो अल्कोहलिक ड्रग स्ट्राइक। अब बात आती है कि जो हमारा ये ड्रग है, ठीक है, मतलब Glycyrrhetinic acid है, उसको हम अल्कोहलिक कैसे बनाएंगे। तो सिंपल क्या कीजिए कि आप पाँच एम एल एथेनॉल ले लीजिए, उसमें एक ग्राम ये ड्रग मिला दीजिए, उसको कम से कम दो मिनट तक स्ट्राइक कीजिए, वो आपका क्या बन जाएगा, अल्कोहलिक ड्रग बन जाएगा। अब उसमें आप जैसे ही वाटर डालेंगे तो स्टेबल फॉर्म बन जाएगा। फॉर्म का मतलब क्या है कि वहाँ पर आपको मतलब एक थिकी मटेरियल देखने को मिलेगा, जैसे स्पंज टाइप को आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा जैसे ही आप उसको सेक करेंगे। उसके बाद कुछ देर के बाद ना वो सेक होगा, वो एज it is जम जाएगा at as a semi solid form, ठीक है। उसके बाद अगर हम तीसरे Identification टेस्ट के बारे में बात करें तो आप एक्वस ड्रग एक्सट्रैक्ट ले लेंगे, उसके बाद उसमें लेड एसीटेट का हम क्या करेंगे, सॉल्यूशन ऐड कर देंगे, वहां पर आपको क्या मिल जाएगा, व्हाइट पीपीटी मिल जाएगा। यहीं पर आप लेड एसीटेट की जगह पर आप ए जी एन ओ थ्री भी ले सकते हैं, तब भी इसका जो पीपीटी होगा, मतलब जो आपके पीपीटी बनेगा, क्रिस्टल बन जाएंगे, नीचे बैठ जाएंगे, वो व्हाइट कलर के होंगे, ठीक है, जिसको प्रिसिपिटेट के नाम से जाना जाता है। अब बात आती है Analysis. Analysis डिटर्मिनेशन करने के लिए किया जाता है। अब Analysis हम करेंगे किसका, Glycyrrhetinic acid का। अब जो आपने प्राप्त किया उसको आइसोलेट किया है लिक्वाराइज से, ठीक है, लिक्वाराइज से आइसोलेट करने के बाद उसने आपकी Identification टेस्ट भी पास हो गई। अब इसकी concentration जानने की कितनी concentration है, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे कि आप इसमें सॉल्वेंट सिस्टम, मोबाइल फेज, ठीक है, आर एफ वैल्यू मैं ऑलरेडी पहले लेक्चर में बता चुका हूँ कि होते क्या है। तो सिंपल आप क्या करेंगे, जो आपने ड्रग बनाई हुई है या ड्रग ऑब्टेन की है जिसका नाम क्या है, Glycyrrhetinic acid है, उसको आप एक एम जी मतलब मिलीग्राम ले लेंगे और मेथनॉल क्लोरोफॉर्म मतलब वन बाई वन रेशियो, इसका मतलब क्या है कि एक एम एल क्लोरोफॉर्म एक एम एल मेथनॉल ले लेंगे, उसको दोनों मिक्स कर लेंगे, उसके बाद उसमें one M G Glycyrrhetinic acid dissolve कर देंगे, ये आपका क्या बन जाएगा, मिक्सचर बन जाएगा, ठीक है, कि जिसका आपको टेस्ट करना है। उसके बाद दूसरी तरफ आप क्या करें, क्या काम करेंगे, आप क्या करेंगे, सिलिका जेल लेंगे, सिलिका जेल को आप किस में इल्यूट करेंगे, Toluene ethyl acetate glacial acetic acid, ठीक है। इसका रेशियो क्या होगा, 12.5 एम एल टोल्यून ले लेंगे, 5 एम एल आप एथाइल एसीटेट ले लेंगे, सॉरी फाइव एम एल, हाँ, उसके बाद ग्लेशियल एसिटिक एसिड 7.5 आप ले लेंगे, ठीक है। उसके दोनों का आप क्या करेंगे, मिला देंगे, उसका मिक्सचर बना लेंगे। उसके बाद जो सिलिका जेल की प्लेट होती है उसमें क्या करेंगे, आप डिप कर देंगे, मतलब इल्यूट कर देंगे। अब उसको कम से कम 15 मिनट के लिए इल्यूट रखेंगे, सॉल्वेंट जितना उसको एब्जॉर्ब कर पाएगा एब्जॉर्ब कर देगा। तो ये क्या बन जाएगी, आपकी सिलिका जेल की एक प्लेट बन जाएगी। अब जब सिलिका जेल की आप प्लेट बन जाएगी तो उसको आप क्या करेंगे, एक percent vanillin H two S O four की सहायता से उसके स्प्रेड, स्प्रेड का मतलब क्या होता है, जैसे छिड़काव करते हैं ना, जैसे आप किसी चीज़ का छिड़काव करते हैं तो उसी प्रकार से एक percent vanillin H two S O four वहां पर आप क्या कर देंगे, छिड़काव कर देंगे उस सिलिका जेल की प्लेट के ऊपर। उसके बाद 110 डिग्री सेंटीग्रेड पर 10 मिनट के लिए उसको हीट करेंगे। अब ये आपका बन गया सिलिका जेल की प्लेट और टीएलसी मेथड की जो टीएलसी प्लेट होती है वो आपकी तैयार हो गई। अब आप क्या करेंगे, जो आपने ये glycyrrhetinic acid chloroform methanol mixture का आपने जो सोल्यूशन बनाया था उसको क्या करेंगे, इसी प्लेट के ऊपर रन करेंगे। रन करने के बाद आप उसकी दूरी देखेंगे कि कितनी दूर तक ये रन किया। उसके बाद इसकी एस्टिमेशन करेंगे और जो इसकी रिटार्डेंट फैक्टर वैल्यू आएगी 0.41 हो गया। और ये क्या गिव पर्पल कलर, मतलब जब आप इसको अल्ट्रा रेड अल्ट्रा वायलेट रेज में देखेंगे तो ये पर्पल कलर की आपको स्पॉट देखने को मिलेगी। उसी की सहायता से आप ये पता कर सकते हैं कि जो आपका जो सॉल्वेंट है उस सॉल्वेंट सिस्टम पे ये हमारा जो अप्लाइड कौन से Glycyrrhetinic acid है वो अप्लाइड किया गया तो कितनी दूर तक ये रन किया। अब इसके यूज की बात करें, बात करें तो इसका ऑलरेडी हम यूज जान चुके हैं कि क्या होता है। मुझे ठीक है, एक्सपेक्टोरेंट की तरह, मतलब जब कफ वगैरह आता है, demulcent and also treat asthma. Demulcent का मतलब क्या होता है, जो कफ वगैरह को बाहर निकालते हैं और अस्थमा में इसका ट्रीटमेंट किया जाता है। इसके अंदर anti inflammatory and anti arrhythmic property भी पाई जाती है and use peptic ulcer and present prevent gastric acid, मतलब जो गैस्ट्रिक एसिड वगैरह होता है, एसिडिक रिफ्लेक्स वगैरह होता है, उसको भी ये प्रिवेंट करता है। अब जो हमारी दूसरी ड्रग आती है वो Rutin आती है, ठीक है। जो हमने सेकेंड यूनिट में पढ़ा था उसकी जो कैटेगरी थी वो रुटासिया थी, लेकिन यहाँ पे हम दूसरे की बात करेंगे। तो सबसे पहले बात आती है इसके बायोलॉजिकल सोर्स। तो जो Rutin होता है वो कहाँ से ऑब्टेन होता है, फ्रॉम the buckwheat, ठीक है, which comprise of the dried ripe fruit of the plant Fagopyrum esculentum. Family इसकी क्या होगी, पोलागोनाशिया होगी। और इस लिक्वाराइस का स्ट्रक्चर कुछ आप इस टाइप से देख सकते हैं, ठीक है। इसमें स्ट्रक्चर आप बनाते हैं तब भी अच्छी बात है, नहीं बनाते तब भी कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, अगर आप स्ट्रक्चर बनाते हैं तो एक इंप्रेशन जो होता है एग्जामिनर के ऊपर वो बहुत ही अच्छा बनेगा। अब Isolation के बारे में बात करें तो सबसे पहले आप क्या कर लेंगे कि जो आपका प्लांट मटेरियल है उसको आप ग्रीन कर लेंगे, उसको पाउडर फॉर्म में आप चेंज कर लेंगे। अब फर्दर आप क्या करेंगे, जो आपका पाउडर फॉर्म होगा उसको कितना ले लेंगे आप 160 ग्राम ले लेंगे, उसको दो 200 ml ethanol में डिजॉल्व कर लेंगे, मतलब 200 ml ethanol में आप 160 ग्राम ये जो पाउडर आप आइसोलेट करेंगे, मतलब जो आपने पाउडर फॉर्म में किया मटेरियल को, उसको आप क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। आप क्या करेंगे, वो आपका एक हाइड्रो एल्कोहलिक एक्सट्रैक्ट आपको मिल गया। अब जब ये इस एक्सट्रैक्ट को आप फिल्टर करेंगे एंड वैक्यूम इवापोरेशन के लिए उसको क्या करेंगे, अप्लाई कर देंगे। जब उसका वेट 50 से 60 एम एल बचे, मतलब कहने का क्या है, आपने यहाँ पे कितना लिया, 200 प्लस 160, मतलब 360 एम एल आपका यहाँ पे तैयार हो गया। अब आप उसको इतना इवापोरेट करेंगे, इतना गर्म करेंगे, इतनी देर के लिए गर्म करेंगे कि जो आपका रेजिड्यू बचे वो केवल 50 से 60 एम एल बचे। इसका मतलब क्या है, नियर अबाउट 4 से 4.5 घंटे के करीब में ये आपका इवापोरेशन होगा। उसके बाद आप क्या करेंगे, उसी 50-60 एम एल जो आपका रेजिड्यू बचा उसमें क्या करेंगे, 50 एम एल ईथर आप तुरंत ऐड कर देंगे। आप क्या करेंगे, उसको आप सेपरेटिंग फनल में डाल देंगे। सेपरेटिंग फनल डालने के बाद जो ईथर की लेयर होगी, ठीक है, जिसको ईथरियल लेयर बोलते हैं, उसको आप अलग कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो एक्वस की लेयर होगी उसको आप अलग कर लेंगे। आप फर्दर क्या करेंगे कि जो एक्वस की लेयर होगी उसको फिर से आप क्या करेंगे, इवापोराइज करेंगे। अंदर रिड्यूस प्रेशर, प्रेशर कम रहेगा लेकिन उसका क्या रहेगा, टेम्परेचर हाई रहेगा। अब ये जो आपको कितना मिला, 50-60 एम एल था, 50-60 एम एल आप 50 एम एल ईथर आपने डाल दिया। अब यहाँ पे नियर अबाउट आपका 45 एम एल के करीब में बचेगा। अब जब इस 45 एम एल को आप क्या करेंगे, इतना ज़्यादा इवोपरेट करेंगे, इतने ज़्यादा टाइम के लिए इवोपरेट करेंगे कि वो केवल 10 एम एल बचे। नियर अबाउट 3 घंटे का प्रोसेस ये होगा, ठीक है। जब आपको ये 10 एम एल मिल जाएगा तो आप फर्दर क्या करेंगे, इस 10 एम एल लिक्विड को आप क्या कर देंगे, फ्रिज में रख देंगे और 0 से 5 डिग्री सेंटीग्रेड पे क्या करेंगे, इसको आप फ्रिज के लिए रख देंगे एक रात के लिए, ठीक है। तो क्या करेंगे, जो Rutin आपको मिलेगा वो सॉलिड क्रिस्टल के रूप में मिलेगा। फर्दर इसका प्यूरिफिकेशन करेंगे, कैसे करेंगे, रिक्रिस्टलाइजेशन के माध्यम से कर सकते हैं। क्या करेंगे, बेंजीन लेंगे, Rutin लेंगे, दोनों को आपस में रिक्रिस्टलाइज करेंगे, आपको क्या मिलेगा, प्योर फॉर्म में Rutin मिल जाएगा। लेकिन प्यूरिफिकेशन के लिए हम यहाँ पर एक और सॉल्वेंट सिस्टम यूज करते हैं, क्रोमेटोग्राफी, जो कि आप फिफ्थ यूनिट में आएगी, आगे देखेंगे। अब इसकी Identification के बारे में बात करें तो जो Rutin होता है वो टॉलेन रिएजेंट के साथ सिल्वर, सिल्वर मिरर देता है, क्योंकि टॉलेन रिएजेंट हमारा सिल्वर कंटेन किया होता है, सिल्वर नाइट्रेट वगैरह, ठीक है। उसके बाद जो Rutin को अगर फेरिक क्लोराइड के साथ ट्रीट करेंगे, ठीक है, तो आपको ग्रीनिश ब्राउन कलर देखने को मिलेगा। फिलहाल जो फेरिक क्लोराइड का जो टेस्ट होता है, ठीक है, बेसिकली ये आपका ग्रीन कलर ही देता है। तो अगर आपको फेरिक क्लोराइड टेस्ट याद आ रहा हो तो आप सीधा कर दीजिए ग्रीन कलर दे रहा है। उसके बाद अगर आप उसको बेसिक लेड से यूज करते हैं, मतलब जो लेड है ना उसको आप क्या कहते हैं, Rutin के साथ ट्रीट करते हैं, तो आपको येलो कलर आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद इसके Analysis के बारे में बात करें तो ये भी थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी मतलब टीएलसी के माध्यम से होगा। सबसे पहले आप सैंपल प्रिपरेशन करेंगे, क्या करेंगे, सॉरी यहाँ पे Glycyrrhetinic acid लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लिखना है Rutin, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, 1 ग्राम ऑफ Rutin आप यहाँ पे ले लेंगे, उसको 1 एम एल मेथनॉल और क्लोरोफॉर्म सिस्टम के साथ वहाँ पर आप क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका प्लेट बनेगा वो सिलिका जेल का प्लेट होगा, जैसे कि मैंने आपको जस्ट बताया। उसके बाद जो इसका सॉल्वेंट सिस्टम होगा टोलेन Ethyl acetate and glacial acetic acid, जिसका जो रेशियो होगा 12.5 एम एल आप टोलिन रहेंगे, 7.5 एम एल एथाइल एसीटेट रहेगा और 0.5 एम एल आपका ग्लेशियल एसिटिक एसिड होगा, ठीक है। अब फर्दर आप क्या करेंगे, इसको सिलिका जेल के ऊपर आप क्या करेंगे, रन कराएंगे। रन कराने के बाद उस पर आप अल्ट्रावायलेट रेड डालेंगे। अल्ट्रावायलेट रेड पे आपको स्पॉट दिखेगा, वो स्पॉट आपका होगा पर्पलिश कलर का। उसकी आप दूरी देख लेंगे और इसका जो आर एफ वैल्यू आएगा वो कितना आएगा, 0.41 के करीब में आएगा। तो आपको ये चीज़ याद रखते हुए चलनी है, ठीक है। अब इसके बारे, इसके यूजेस के बारे में बात करें तो जो हमारी Rutin होते हैं वो क्या कहते हैं, tensile strength of the wall of the blood capillary, जिसकी वजह से फ्रेजिबिलिटी मतलब जो उसमें रगड़पन होता है वो खत्म हो जाती है। And use to treat retinal haemorrhage, मतलब जो हेमोरेज होता है उस ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है। And use in the condition that require immediate cessation of the capillary bleeding, मतलब जो कैपिलरी ब्लीडिंग तुरंत होने लगती है, मतलब इंटरनल ब्लीडिंग होने लगती है, उसमें भी इस Rutin का यूज किया जाता है। तो I hope आपको video समझ में, अगर video आपको समझ में आए तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करके हमको जरूर बताइएगा कि आपको video कैसा लगा। Thank you for watching the video from LATEST LEARN PHARMACY। मिलते हैं नेक्स्ट video में एल्कोलाइड के साथ, जिसमें हम atropine, quinidine, reserpine and caffeine के बारे में बात करेंगे। उसके बाद रेजिन्स, उसके बाद हमारा फोर्थ यूनिट स्टार्ट हो जाएगा। Thank you for watching the video from the LATEST LEARN PHARMACY।